दोस्तों, आप इलेक्ट्रिक या इलेक्ट्रिशियन का काम करते हो तो आपको पास इस तरह का एक सीरीज बोर्ड जरूर होना चाहिए। अगर सीरीज बोर्ड को आप बनाना जानते हो तो ठीक है, अगर सीरीज बोर्ड को बनाना आप नहीं जानते हो तो इस वीडियो में हम आपको एक एक पॉइंट विस्तार से समझाकर बताएंगे। तो इस तरह का सीरीज बोर्ड आप बनाना चाहते हो तो इस वीडियो को आप बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा, एक एक पॉइंट विस्तार से समझाकर हम बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देर करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सीरीज बोर्ड बनाने के लिए आप तीन खंड का बोर्ड ले सकते हो या चार खंड का बोर्ड आप ले सकते हो। चार खंड का लीजिएगा तो इसमें अलग से आप एक इंडिकेटर लगा लीजिएगा। अगर तीन खंड का बोर्ड लीजिएगा तो इसमें आप इंडिकेटर नहीं लगा पाइएगा। उसके बाद एक फाइव पिन सॉकेट ले लीजिएगा, एक ऑन ऑफ स्विच ले लीजिएगा वन वे, एक इंडिकेटर हम इसमें लगाएंगे तो एक इंडिकेटर हम ले लेंगे, एक होल्डर ले लेंगे, आप कोई सा भी होल्डर ले सकते हो, इसमें जो साइज आएगा वो होल्डर आप इसमें ले सकते हो। अब चलिए, इतना से ही आपका सीरीज बोर्ड बनकर तैयार हो जाएगा। थोड़ा बहुत इसमें वायर लगेगा, लेकिन इसमें फाइव पिन सॉकेट के लिए कहीं पर भी जगह नहीं दिए हुए, कहीं पर नहीं लगेगा। तो इसको जैसे पलटिएगा ना तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे तोड़ने के लिए दिया हुआ है, तो इसको आप तोड़ दीजिएगा। इस तरह बहुत आसानी से ही हाथे भी टूट जाता है। देख सकते हो, इसको हम हाथे ही तोड़ दिए। फिर दूसरी तरफ तोड़ना हो तो सेम तरीका से इसको हाथे इस तरह तोड़ दीजिएगा, इस तरह दो बार तीन बार नीचे ऊपर कीजिएगा तो ये टूट जाता है। अब इसमें बहुत आसानी से फाइव पिन सॉकेट ये इसमें चला आएगा। चलिए सभी को हम फटाफट इसमें इंस्टॉल कर देते हैं, यानी कस देते हैं। जब दोस्तों सॉकेट और स्विच, इंडिकेटर और होल्डर नट बोल्ट लगाकर इसको कस लीजिएगा, तब इसमें कनेक्शन करना है। तो कनेक्शन करना ही मेन रहता है, आप इतना दूर कम से कम गौर से जरूर समझिएगा। कनेक्शन कैसे होता है, इसको सीधे हम यहाँ से पलट देंगे। तो होल्डर यहाँ पे आ गया, इंडिकेटर ये वाला है और स्विच ये है और फाइव पिन सॉकेट ये वाला। इस बोर्ड को यहाँ पे हम साइड में रख देते हैं। अब चलिए इसमें कनेक्शन कैसे होगा हम यहाँ पे आपको जूम करके थोड़ा दिखाएंगे। अब इसमें कनेक्शन करना है तो कनेक्शन करने के लिए आपको एक छोटा सा वायर चाहिए, इतना बड़ा माप लीजिएगा। ये जो स्विच है, स्विच की एक पॉइंट से लेकर होल्डर की यहाँ पे एक पॉइंट तक इतना बड़ा आप एक वायर को माप लीजिएगा और इसका दोनों जो कोर है इस पे का पीवीसी उतार दीजिएगा, इसको बढ़िया से छील दीजिएगा। छील कर इस तरह आप महीन दीजिएगा, महीने पर ये मजबूत हो जाता है। उसके बाद सॉकेट की इस पॉइंट पे, सॉकेट की एक पॉइंट पे एक ओर से यहाँ पे आपको कस देना है और दूसरी ओर से यहाँ होल्डर की एक पॉइंट पर आपको लाकर इस वायर को कस देना है। तो सॉकेट की यहाँ पे एक पॉइंट पर लाकर वायर को कस दिए, यानी एक वायर की कनेक्शन कर दिए। फिर से आपको एक दूसरा वायर लेना है, रेडी कलर का वायर लेना है।
और होल्डर की दूसरी वाला पॉइंट से इस तरह एक ओर से कस देना है। यहाँ से वायर मापिएगा और सॉकेट की एक पॉइंट पर इतना दूरी पर वायर माप कर आप कट कर लीजिएगा और दोनों ओर से फिर से इसका छील दीजिएगा। छीलने के बाद में यहाँ पे एक कोर को कसिएगा और दूसरी कोर को लाकर यहाँ पे कस दीजिएगा। तो सॉकेट की एक पॉइंट पर एक वायर की कोर को हम यहाँ पे कस दिए। फिर से जो एक कोर यहाँ पे बचा सॉकेट की यहाँ पे फ़ेज़ वाला पॉइंट पर हम इसको कस देंगे। इस प्रकार हम कनेक्शन करें। अभी फ़ेज़ का कनेक्शन कर रहे हैं, न्यूट्रल का कनेक्शन हम बाद में करेंगे। फिर से एक रेड कलर का ही वायर लीजिएगा छोटा सा और दोनों तरफ़ छील लीजिएगा इतना बराबर माप कर। देख लीजिएगा ये जो इंडिकेटर है बीच वाला, इस इंडिकेटर की एक पॉइंट से लेकर स्विच की ये यहाँ पे दूसरी पॉइंट पे बराबर इतना बड़ा वायर को माप लीजिएगा और एक पॉइंट को यहाँ पे कस दीजिएगा और दूसरी वाला कोर को यहाँ पे कस दीजिएगा। जो छोटा वाला वायर था इंडिकेटर की दूसरी पॉइंट से लेकर स्विच की दूसरी पॉइंट पर एक कोर यहाँ पे कस दिए और दूसरी कोर यहाँ पे कस दिए। इस तरह फ़ेज़ का कनेक्शन ओके हो गया। उसके बाद आपको न्यूट्रल के लिए ब्लैक वायर या कोई भी कलर का वायर आप यूज़ कर सकते हो। इसको यहाँ से वायर मापिएगा और यहाँ तक लाकर इतना बड़ा वायर को आप एक कट कर दीजिएगा। फिर से दोनों ओर से आप इसको छील दीजिएगा। छीलने के बाद में एक कोर को यहाँ पे कसिएगा इंडिकेटर की दूसरी वाला पॉइंट, दूसरी वाला पॉइंट पे यहाँ पे कस दीजिएगा। जब यहाँ पे ब्लैक वायर की पहली कोर को यहाँ पे कस दीजिएगा, उसके बाद फाइव पिन सॉकेट की यहाँ पे न्यूट्रल वाला पॉइंट पे इस ब्लैक वाला वायर को लाकर यहाँ पे कस दीजिएगा। जो ब्लैक वायर का दूसरी कोर था फाइव पिन सॉकेट की यहाँ न्यूट्रल वाला पॉइंट पे हम इसको कस दिए। इस तरह कनेक्शन इसका नब्बे परसेंट हो गया। अब दस परसेंट में आपको इसमें मेन तार को ज्वाइन करना है। दोस्तों अब इसमें मेन तार की कनेक्शन करना है, तो मेन तार की कनेक्शन के लिए कुछ इस प्रकार का हम यूज़ करेंगे। तो इसको सबसे पहले इस बोर्ड के रास्ते से हम इसको अंदर यहाँ से निकाल दे रहे हैं, यहाँ से अंदर निकाल दिए। उसके बाद इसमें आपको एक रेड कलर का मिल जाएगा और एक ग्रीन कलर का मिलेगा। तो रेड वाला को यहाँ देखिएगा, दोनों का कनेक्शन करना है इंडिकेटर की दोनों पॉइंट पे, दूसरा किसी जगह आप, आप कनेक्शन नहीं कीजिएगा। तो रेड वाला है जो यहाँ पे रेड वाला पे इसको कनेक्शन कर देना है और जो ये ग्रीन वाला है ब्लैक वाला पे कनेक्शन करना है। कुछ इस प्रकार इसको कनेक्शन यहाँ पे दोनों मेन तार को आप कनेक्शन कर दीजिएगा, जिसमें हम डायरेक्ट 220 वोल्ट करंट इनपुट करेंगे। तो इस प्रकार मेन तार को हम यहाँ पे कनेक्शन कर दिए। अब ये 100 परसेंट बनकर तैयार हो गया। अब चलिए इसको इस बोर्ड में हम यहाँ पे पहले फिट कर लेते हैं। अगर कनेक्शन आपको समझ नहीं आया कमेंट कीजिएगा, हम कमेंट में आपका जवाब जरूर देंगे। अब इसमें आपको चार स्क्रू दिया हुआ है कसने के लिए, चार स्क्रू को हम यहाँ पे कस देंगे। जो बोर्ड के साथ ही इस स्क्रू मिलता है, देख सकते हो चार स्क्रू है। अब चारों स्क्रू के यहाँ पे हम लगाकर टाइट कर दिए यानी कस दिए। अब इसमें हम सौ वाट की बल्ब लगाएंगे और आपको सीरीज चेक करके हम दिखाएंगे। इस बोर्ड में हम 220 वोल्ट की लाइन दे दिए हुए। अब इसमें हम सौ वाट की बल्ब लगाएंगे, शायद इसमें आपको दिखाई तो नहीं देगा। अब इस बोर्ड में हम सौ वाट की बल्ब को लगा देते। उसको बाद सीरीज चेक करने के लिए इस प्रकार की एक तरफ से प्लग और दूसरी तरफ से दो वायर जो पूरी तरह खुला रहता है, इस तरह खुला वाला हम ले लेंगे और इस बोर्ड में हम लगाएंगे। अब इस बोर्ड में हम लगा दिए और यहाँ से स्विच को हम ऑन करेंगे। अब यहाँ से हम इसको सीरीज चेक करके देखेंगे तो देख सकते हो बिल्कुल सही तरीका से ये वर्क कर रहा है, बिल्कुल सही तरीका से मेरा सीरीज वर्क कर रहा है। तो इस तरह बहुत आसानी से आप सीरीज बोर्ड बना सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।